मंगल तरड़ेकर, इनका सवाल ऐसा है कि ये बाबा लोग लोगों को ठगते हैं भगवान का नाम लेकर, धर्म का नाम लेकर, तो आम व्यक्ति ने कैसा जीवन जीना चाहिए? देखिए, आज के जमाने में तो किसी को धर्म अलग से मानने की जरूरत नहीं है। आज के जमाने में हम में से हर एक व्यक्ति अपने जीवन में जो धर्म मानता है उसने अपना धर्म घर तक ही सीमित रखना चाहिए, घर तक ही सीमित रखना चाहिए। जो पूजा अर्चा करनी है घर में करनी चाहिए। मंदिरों में भगवान होता है और हमारे घर के अंदर जो मंदिर हमारा छोटा सा होता है वहां भगवान नहीं होता है। ये तो भगवान का ही हम अपमान कर रहे हैं। हमको किसी मंदिर में जाने की क्या जरूरत है? जिन लोगों के घरों में ही भगवान होता है तो घर में अपने भगवान को पूजा करिए, उनके सामने प्रार्थना कीजिए, अपने जो भी धार्मिक मान्यता है उसको पूरा कीजिए। अगर एकाग्रता से आप प्रार्थना करते हो तो उसके कुछ फायदे हैं, साइकोलॉजिकल फायदे हैं, बहुत अच्छे फायदे हैं, उसके फायदे आप उठा सकते हो। उसके बारे में बार-बार मैंने कहा है। अगर कोई व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मंदिर में जाने के बगैर मेरी ये धार्मिक मान्यता या प्रक्रिया पूरी नहीं होती तो ठीक है, मंदिर में जाइए, लेकिन वहां के दुष्ट चक्र को बलि मत चढ़िए, अपने आप को चढ़ने मत दीजिए। जैसे आप अगर इतने हजार की पूजा करोगे तो आपको ज्यादा पुण्य मिलेगा। भगवान बिकत लेने की चीज है, भगवान अपने आप को बेचेगा कि आपने दस हजार की पूजा की इसलिए भगवान आप पर ज्यादा कृपा करेगा, और पांच रुपए या सवा पांच रुपए की आपने कुछ चीज चढ़ाई तो इसलिए भगवान आप पर कम कृपा करेगा। ये तो भगवान का अपमान है ऐसा मानना। तो कम से कम मंदिर में अगर आप जाते हो तो मंदिर में केवल दर्शन तक अपने आप को सीमित रखो। अगर आपको ऐसा लगता है कि घर में भगवान नहीं है, मंदिर में होता है भगवान, ये भी भगवान का अपमान है। सभी संतों ने कहा है, आध्यात्मिक क्षेत्र में कहा है कि भगवान तो चराचर में होता है, हर जगह होता है। हम केवल उसको देख नहीं पाते इसलिए उसको मूर्ति में देखने की कोशिश करते हैं। तो ठीक है ना, हमारे घर में मूर्ति है, उसकी पूजा करो, प्रार्थना करो, एकाग्रता से करो, अपने आप को उसके साथ में बहुत अच्छे पॉजिटिव सजेशंस दो, लेकिन मंदिरों में जाने की जरूरत नहीं। जिन लोगों को लगता है कि मंदिरों में जाना बहुत आवश्यक है वो मंदिरों में जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन वहां के ठगी को बलि ना चढ़े। जो ज्यादा डोनेशन देगा वो ज्यादा पुण्यवान, पुण्य बिकत लिया जा सकता है, पॉसिबल है। पुण्य अगर बिकाऊ है तो वो पुण्य कैसा है? भगवान बिकाऊ कैसा हो सकता है?
तो मंदिर तक वहीं तक अपने आप को मर्यादित रखो। लेकिन किसी भी बाबा को भगवान की जगह मत दो। कोई भी बाबा में दैवी शक्ति नहीं होती है, कोई भी इंसान में भगवान नहीं आता है, ना ही किसी इंसान पर भगवान की विशेष कृपा होती है। ये तो हजारों सालों से आपको, मुझे, आम आदमी को ठगने के हथकंडे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, इसमें कोई तथ्य नहीं है। इस बात को हमने समझ लेना चाहिए। इंसान ये आम इंसान होता है, कुछ लोग ज्यादा विद्वान होते हैं, हमारे टीचर्स होते हैं, हमसे ज्यादा जानकारी रखते हैं, हम उनका बहुत रिस्पेक्ट रखते हैं, उनसे ज्ञान प्राप्त करते हैं, लेकिन उनको अपनी जिंदगी निछावर नहीं करते, उनको जिंदगी अपनी अर्पण नहीं करते। ये जो गुरु की कल्पना है, एक जमाने में शायद ज्ञान की दूसरी कोई प्रक्रिया नहीं थी तब तक ठीक होगा, लेकिन आज के जमाने में किसी को गुरु मानो, तन मन धन उसको अर्पण करो, सबका सब उसको सौंप दो, ये एक्सप्लॉयटेशन का ही मार्ग है, सबसे बड़ा गड्ढा है जिसमें हम बार-बार गिरते हैं और अपना शोषण करवाते हैं। इसलिए अपने जीवन में किसी को भी इस ढंग का गुरु मत मानो। हमारे टीचर्स होते हैं, उनका रिस्पेक्ट करते हैं, उनके ज्ञान का रिस्पेक्ट करते हैं, यहां तक ठीक है, इससे ज्यादा महत्व मत दो। चाहे बड़े से बड़ा भगव-, कोई इंसान हो, बड़े से बड़ा समाज सुधारक हो, उसको इंसान ही मानो, उसको भगवान बनाने की कभी कोशिश मत करो। उसको भगवान बनाओगे तो उसका भी आप अपमान करोगे, उसके ज्ञान का भी आप अपमान करोगे। तो इसलिए समाज सेवक हो, बड़े से बड़ा महापुरुष हो, उसको इंसान ही मानिए, इंसान ही रखिए। चाहे अपने टीचर हो, उनको भी इंसान ही समझिए, इंसान ही मानिए, उनके ज्ञान की कदर कीजिए, उस ज्ञान में से कुछ पाने की कोशिश कीजिए, लेकिन उसके लिए अपने आप को तन मन धन अर्पण करने की जरूरत नहीं। ये केवल शोषण का ही तरीका है। इस ढंग से अगर आम आदमी अपने जीवन में जीना सीखेगा तो इस ढंग के एक्सप्लॉयटेशन में से हम अपने आप को बचा पाएंगे। और जो धर्म का गलत उपयोग करते हैं शोषण के लिए या फिर पॉलिटिक्स के लिए, उनके भी चक्कर से हमारे समाज को हम बचा पाएंगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।